Hello everyone, welcome to school exam knowledge platform. तो बच्चों आप सभी का स्वागत है, जल्द से आप जुड़ जाइए और आज की किस क्लास में हम धुएंदार कैसे एलसीएम एचसीएफ के क्वेश्चन उड़ाते हैं, जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर प्रीवियस मतलब P Y Q previous year question हम देखेंगे दो हज़ार पाँच से दो हज़ार तेईस तक। बच्चों जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं इनको हम यहाँ पर उड़ाते हैं। तो यहाँ पर देखिए गणित का जादू, गणित का जादू मैंने इसलिए लिया है क्योंकि बच्चों आप अगर गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ते हैं वहाँ के जो पुस्तक में गणित नहीं लिखा विषय, उस विषय का नाम है गणित का जादू। क्योंकि जो एन एन सी एफ मतलब क्या है बच्चों, राष्ट्रीय शिक्षा नीति क्या कहता है कि बच्चों को कक्षा एक से पाँच तक के गणित के जादू मतलब उसे अच्छे खुशी तरीके से उनको सिखाना ताकि बच्चों को मज़ा आए गणित पढ़ने में। तो चलिए हम पढ़ते हैं कि कैसे आपको मज़ा आएगा और हम कैसे क्वेश्चन करते हैं। तो जुड़े रहिए। एलसीएम का आज फर्स्ट टॉपिक रहेगा जो कि हम दो हज़ार पाँच से दो हज़ार तेईस तक के जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन आए हैं पी वाई क्यू हम उनको करते हैं। तो बच्चों देखिए आपके सामने एक क्वेश्चन फर्स्ट क्वेश्चन है जो कि हमारा कहाँ पर आया था, जे एन वी नवोदय जवाहर नवोदय विद्यालय दो हज़ार तेईस में क्वेश्चन आया था। इसके बाद बाईस, फिर इक्कीस, फिर बीस, मतलब इस तरीके से हम आगे पीछे बढ़ते जाएंगे। तो क्वेश्चन हम देखेंगे पहले दो हज़ार तेईस में आया हुआ क्वेश्चन। तो मैं सबसे पहले बता दूं कि एलसीएम का मतलब क्या होता है। लासा अगर आपसे पूछे तो यही होता है बच्चों, लघुत्तम समापवर्तक होते हैं, ठीक है ना। लघुत्तम समापवर्तक आपसे बनना चाहिए, समापवर्तक इस तरीके से एलसीएम। तो एलसीएम का लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल इंग्लिश में अपन देख ली और क्या हिंदी में, तो इस तरीके से आपको करना है। चलिए हम अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। इसका ये दिया क्वेश्चन जो कि फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या कहता है, निम्नलिखित में से कौन सी संख्या तीन, चार, पाँच तथा छः से विभाज्य है। तो आपको बताना है जो संख्या मतलब तीन से, चार से, पाँच से, छः से। तो देखिए बच्चों छः से वही संख्या विभाज्य होगी जो दो या तीन से होगा, है कि नहीं, और पाँच से वही संख्या विभाज्य होगी जिसके लास्ट में जीरो, जीरो या तो पाँच हो। पाँच से विभाज्य वाले कौन सी संख्या है बच्चों, जो कि क्या है, जीरो हो या तो पाँच हो, मतलब छत्तीस तो हमारा होगा नहीं, ठीक है ना, क्योंकि लास्ट में जीरो या तो पाँच आना चाहिए। ये है पाँच की विभाज्यता का नियम, तो आपको ध्यान रखना है जब भी पाँच से कोई भी संख्या तब विभाज्य होगी, मतलब तब पूरा भाग जाएगा जब जीरो आ तो लास्ट में फाइव आना चाहिए। चलिए और इसके बाद हम क्या देखते हैं, मतलब तीन से चार से जाना चाहिए। चार से जाने के लिए क्या होता है कि दो अंक होना चाहिए, जाना चाहिए भाग, ठीक है ना। चलिए तो हम लगा के देख लेते हैं।
हाँ तो देखिए पाँच से तो तीनों जा रहे हैं, चार से जाने के लिए क्या है, ये भी जाता है चार से और ये भी जा रहा है। अब छः से देखिए, छः से केवल अस्सी नहीं जाता है, चार से जे नहीं जाएगा, ठीक है ना। तो हमारे पास केवल एक ही बचा है ऑप्शन, जो कि बी ऑप्शन सही होगा। अब इसका क्या आप एलसीएम भी निकाल सकते हैं, तो मैं आपको पूरा बताऊंगा बच्चों, एक क्वेश्चन रहेगा लेकिन आपको कई तरीके में बताऊंगा ताकि आपको पेपर में जब भी आ जाए तो दोबारा ऐसे क्वेश्चन आपको आसानी से बन जाए, ठीक है ना। कि आप एलसीएम भी कर सकते हैं, ज़रूर कर सकते हैं आप एलसीएम, तीन आप कर सकते हैं, आप चार का गुणा करेंगे और यहाँ पर आप पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि देखिए दो और तीन यहाँ पर छुपा हुआ है, ठीक है ना, दो और तीन तो छुपा हुआ है, क्या उसकी करने की ज़रूरत है। तो आप देखिए तीन चौके बारह, बारह पंचे साठ, तो हमारा सिक्सटी आ रहा है। अब और इसको कैसे कर सकते हैं, सिक्सटी आ रहा मतलब हमारा बी ऑप्शन तो सही है। क्या आप बताइए सर जी, इस तरीके से आप कर सकते हैं। मैं आपको ट्रिक बताया था कि एलसीएम जो भी निकालना विभाज्य होगी मतलब एलसीएम होगा, तो क्या आप इस तरीके से कर सकते हो। जितने भी संख्या रहे उन सभी का हमें एक साथ एलसीएम करना। तीन एकम तीन, चार का यहीं रहने दीजिए, पाँच का यहीं रहने दीजिए, तीन दूनी छः, ठीक है ना। फिर आप किससे लगाएंगे बताइए, टू से लगा दीजिए, टू बार जाएगा, फाइव का फाइव आ जाएगा, यहाँ पर टू बार जाएगा। फिर देखिए यहाँ पर टू वन, यहाँ पर फाइव रहेगा, यहाँ पर वन। अब हमारे पास फाइव बचा है और यहाँ पर हम गुणा कर सकते हैं, तीन चौके बारह, दो दूनी चार हुए और बारह पंचे साठ। तो आप इस तरीके से भी करोगे, यहाँ पर फाइव आ जाएगा, तो सभी का मल्टीप्लाई करोगे तो आपका सिक्सटी, मतलब किसी भी तरीके से हम सवाल किए तो हमारा क्या आ गया, सिक्सटी आ गया। तो आप ऐसे भी भाग लगा सकते हैं, आपको जो सही आसान लगे आपको उसे करना है। तो आप क्या ध्यान रखोगे बच्चों कि हमें पाँच का भाग लगाने के लिए जीरो और पाँच लास्ट में देखना है, चार का भाग लगाने के लिए हमें देख लिए, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो आपके सामने ये सेकंड क्वेश्चन है, अब इसको कैसे करेंगे। अब देखिए महत्तम समापवर्तक पूछा है, इसी को हम क्या कह सकते हैं, एच सी एफ, मतलब क्या होता है बच्चों, हाईएस्ट हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है ना, जो बड़ा हो कॉमन हो और उनका गुणनखंड हो फैक्टर, ठीक है ना। चलिए तो इसका मतलब क्या होते हैं, मासा। अगर आपसे मासा भी पूछ ले बच्चों तो बनना चाहिए कि मासा का मतलब होता है एच सी एफ, महत्तम समापवर्तक, तो इसका मतलब होता है महत्तम और समापवर्तक, तो हम लिखे हैं महत्तम समापवर्तक, ठीक है ना। चलिए अब क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन की नज़र हम देखते हैं। अब क्वेश्चन पर नज़र डालिए, इसको जल्दी से भी आपको करने के ट्रिक मैं कहीं बताऊंगा, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर क्या है, टू की पावर टू है का महत्तम समापवर्तक। जब भी आपको महत्तम समापवर्तक देखना है, देखिए यहाँ पर कॉमा लगा अच्छे से, देखिए टू की पावर टू है, थ्री की पावर टू है और यहाँ पर देखिए फाइव की पावर क्या है, फाइव है, यहाँ पर टू की पावर थ्री है और इसके बाद ये देखिए टू की पावर फोर है। तो एच सी एफ महत्तम समवर्तक मतलब होता है मासा। तो जब भी आपको मासा ज्ञात करने रहे बच्चों तो आपको छोटी घात देखना, क्या है, छोटा घात। तो दो की पावर टू है तो सबसे छोटा ये है, ठीक है ना। तो टू की पावर टू कहाँ है, ये ये ऑप्शन तो नहीं दिख रहा है, ये बी भी नहीं दिख रहा है, सी भी नहीं दिख रहा, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल सही होगा, टू की पावर टू। अब इसे हमें देखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि हमें पता हो गया मासा में सबसे छोटी पावर देखा जाता है कि कॉमन किसमें है। देखिए दो की पावर चार है, दो की पावर तीन है, दो की पावर दो है, तो हमें छोटे तरफ से लेना है, तो हमारा डी ऑप्शन सही होगा। मुझे इसकी क्या करने की ज़रूरत नहीं था, ज़्यादा हमें दिमाग लगाना नहीं है क्योंकि हमारा डी ऑप्शन सही हो गया। इससे समय की बचत होगी और आप आगे बढ़ जाओगे। इसी के विपरीत अगर आपसे पूछे एलसीएम क्या होगा, एलसीएम, तो हमें सबसे बड़ी पावर देखना पड़ेगा। यहाँ पर क्या है, टू की पावर फोर है, टू की पावर थ्री, टू की पावर टू, तो सबसे बड़ी पावर होगा, तो यहाँ पर चार है, यहाँ भी चार है, तो इनमें से हम फिर एक बार और मैच करेंगे, ठीक है ना। फिर तीन की पावर सबसे बड़ी देखेंगे चार, तो यहाँ भी चार है, यहाँ भी चार है। इसके बाद हम देखेंगे फाइव की पावर सबसे बड़ा कहाँ है, तो इस तरीके से ये हो सकता है, ठीक है ना, ये है। तो बच्चों इस तरीके से आप एलसीएम में बड़ी पावर निकालना है, एचसीएफ में छोटी पावर देखना है। तो चलिए हम अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर दिया है। तो बच्चों देखिए आज की मतलब वीडियो में क्या बताऊंगा, इस जे वाले क्वेश्चन के लिए बेहतरीन बताऊंगा। तो आपको क्या करना है, 25, 45, 75 का, जो कि देखिए आप सकते हैं 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है, प्रीवियस क्वेश्चन। हम 23 के देखें, अब 22 में, फिर 21 के ऐसे क्वेश्चन देखेंगे। ये पार्ट फर्स्ट है, इसके बाद सेकंड पार्ट मतलब बच्चों कल आएगा, ठीक है, नेक्स्ट डे, मतलब आपको शाम डेली सात बजे जुड़ जाना है ताकि आपको ऐसे प्रैक्टिस आप कर सकते हैं। तो पी वाई क्यू क्वेश्चन करेंगे, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो पिछले वर्ष से आए हुए हैं। तो लगभग हम चालीस क्वेश्चन करेंगे। आज की इस वीडियो पर हम ट्वेंटी फाइव और नेक्स्ट क्वेश्चन जो रहेंगे आधे बचेंगे, अगला पार्ट नेक्स्ट डे आएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो पर हम यहाँ पर क्वेश्चन कर रहे हैं। तो आपका थर्ड क्वेश्चन क्या है, देखिए करिए। मैंने आपको क्या जब भी ध्यान रखना है एलसीएम, तो आपके लिए ट्रिक है एलसीएम और एचसीएफ, ये मैंने यहाँ पर लिख दिया दो पार्ट में। तो आपको ध्यान रखना है एलसीएम, एलसीएम आए जब भी तो हमें क्या है एक साथ गुणनखंड करना है। एलसीएम में एक साथ गुणनखंड करना, मान लो यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, फोर्टी फाइव, यहाँ पर सेवेंटी फाइव, और जब भी एचसीएफ में हमें अलग अलग गुणनखंड करना है, पच्चीस का अलग, यहाँ पर पैंतालीस का अलग और यहाँ पर सेवेंटी फाइव का अलग। हमसे क्या पूछा एलसीएम, तो हम क्या करेंगे एक साथ मल्टीप्लाई करेंगे। बस आपको इतना ध्यान रख लिए तो कोई सा भी क्वेश्चन आपसे गलत नहीं होगा, ठीक है ना बच्चों। चलिए हम अब नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन इसी को।
इसी क्वेश्चन को कैसे हम करते हैं ये तो आपको ट्रिक ध्यान रखना है, इसको नोट कर लेना है कि एचसीएफ में और एलसीएम में क्या अंतर रहता है। इसको करोगे तो आप आसानी से कभी नहीं भूल सकते हो। तो क्या रहता है, कभी आप ये भी किए होगे कि यहाँ पर भाग लगा के देखिए कि जिससे भाग जाएगा उससे, तो हो सकता है कभी दो ऑप्शन रहते हैं जिनमें दोनों में भाग होगा, तो लेकिन होगा कौन सा आंसर हम यहाँ पर करते हैं, ठीक है ना। तो हम क्या लिखेंगे, ट्वेंटी फाइव लिखे, इसके बाद हमारा फोर्टी फाइव और यहाँ पर सेवेंटी फाइव। तो बच्चों चलो करिए इसको, तो किससे जाएगा जी, फाइव से जाएगा। यहाँ पच्चम पच्चीस, पचनम पैंतालीस, पाँच एकम पाँच और यहाँ पर दो पच्चम पच्चीस, ठीक है ना। तो जी आ गया फिफ्टीन। फिर फाइव से जाएगा, फाइव वन जा एक बार, फिर यहाँ पर नाइन का नाइन रहेगा, इसके बाद पाँच तिया पंद्रह, तीन से चला जाएगा। फिर हमारा किससे जाएगा बच्चों, तीन से, तीन तिरका नौ, तीन एकम तीन, फिर हमारा इससे चला जाएगा तीन एकम तीन, एक एक, यहाँ पर वन आ गया, ठीक है। तो देखिए हमारे पास क्या बचे हैं जी, इनका संख्याओं का आपको मल्टीप्लाई करना है तो आपका आंसर आ जाएगा। फाइव का मल्टीप्लाई, फिर थ्री का, फिर इन सभी को मल्टीप्लाई करना है। तो चलिए करिए, तो आपका आंसर हंड्रेड परसेंट सही होगा। तो पच्चम पच्चीस, पच्चीस तिया पचहत्तर और हमें पचहत्तर का मल्टीप्लाई सेवेंटी फाइव का थ्री से करेंगे, तीन पाँच पंद्रह, हंसलाई एक होगा, तीन सात इक्कीस और एक बाईस, तो दो सौ पच्चीस हमारा आंसर होगा बच्चों। अब आप बताइए दो सौ पच्चीस कैसा क्वेश्चन, एकदम बेहतरीन तरीके से हमारा क्वेश्चन सही होगा। तो दो सौ पच्चीस आपको डी ऑप्शन दिख रहा होगा, ठीक है ना। तो देख सकते हैं आप डी ऑप्शन, इसको नोट कर लें आप बच्चों, इस क्वेश्चन को आप नोट कर लें। इस तरीके से करना है, एलसीएम में एक साथ करना है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, ऑप्शन आपको दिखा देता हूँ डी ऑप्शन जो कि हमारा सही होगा। डी ऑप्शन दो सौ पच्चीस हो रहा है, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर दो सौ पच्चीस, ठीक है ना। हंड्रेड परसेंट सही होंगे, ऐसे कोई भी क्वेश्चन बिल्कुल सही होंगे। अब बच्चों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पर सेवेंटी टू वन हंड्रेड एट्टी का महत्तम समावर्तक क्या होगा। महत्तम समावर्तक हम अभी देखे हैं क्या होता है, एच सी एफ होता है, जिनमें हमें अलग अलग गुणनखंड करना रहता है। तो आप भी कर सकते हो क्या, अगर आप ऐसा देख रहे हो कि इसमें अच्छा महत्तम समावर्तक यहाँ पर थर्टी सिक्स दिया है, तो इनका लघुत्तम समावर्तक क्या होगा, तो हमें एलसीएम निकालना है बच्चों। एलसीएम में मतलब फिर से हमें क्या करना है, आप देख सकते हो दो हज़ार बाईस में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए हम इनका एक साथ मल्टीप्लाई मतलब गुणनखंड करते हैं एक साथ, तो अगर आप डिवाइड करके देखोगे तो हमारे पास 720 का भी पूरा पूरा भाग जाता है इसका और 360 में भी। अब इन दोनों में से क्या होगा, हम इसका निकालते हैं। वैसे तो देखिए छोटी संख्या होती है, अगर आपको से दो ऑप्शन दिख रहे हैं जो उनमें से छोटा होगा वही होगा। फिलहाल हम निकाल के देख लेते हैं, ये बड़ा तो होता नहीं एलसीएम में, ये होगा, ठीक है ना। इस तरीके से आप ऐसे भी कर सकते हैं। तो लेकिन फिलहाल हम गुणनखंड करेंगे यहाँ पर सेवेंटी टू, यहाँ पर वन हंड्रेड एट्टी। तो पहले आप देखिए किससे कर सकते हैं, नौ आठ बहत्तर, नौ दूनी अठारह, नाइन से भी आप कर सकते हैं, नौ आठ बहत्तर, ठीक है ना। इसके बाद नौ दूनी अठारह, बीस आ जाएगा। अब चलिए किससे कर सकते हैं, चार, चार दूनी आठ, चार पंचे बीस। आप और किससे कर सकते हैं, टू से, टू वन जा एक बार, फाइव का फाइव, फिर यहाँ पर फाइव वन वन, ठीक है ना। अब आपके पास कितने दिए हैं यहाँ पर देखिए, आपके पास यहाँ पर नाइन है, फोर है, टू है, फाइव है। इनका आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपका एलसीएम हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। तो चलिए करिए, यहाँ पर nine multiply four multiply two multiply five. तो अब आप करोगे नौ चौके छत्तीस, छत्तीस आ गया, फिर दो से आप करोगे तो कितना आ जाएगा, पहले इनका मल्टीप्लाई कर लो दस, तो छत्तीस मल्टीप्लाई दस आप करोगे टेन, टेन, तो कितना आ गया, एक जीरो बढ़ जाएगा तीन सौ साठ के बाद, जो कि आपका three hundred sixty B option is the correct answer हो जाएगा। तो बताइए एक साथ आपको क्या ध्यान रखना है कि एक साथ आपने मल्टीप्लाई किए तो आपका आंसर वही आ जाएगा। और एचसीएफ में महत्तम संवर्तक में अलग अलग करना है, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि हमारा फाइव नंबर का यहाँ पर क्या दिया है, वह बड़ी से बड़ी संख्या, मतलब हमें क्या बताना है, वह बड़ी से बड़ी संख्या जो 270 तथा 426 को भाग करने पर प्रत्येक दशा में, प्रत्येक मतलब में छः शेषफल देता है या देती है, ठीक है ना, इस तरीके से। तो हमें क्या ज्ञात करना है कि 270 आपका यहाँ पर क्या लिखा है 270, यहाँ पर लिखा है 426, और इनको मतलब जब बड़ी से बड़ी संख्या निकालना है लेकिन वो क्या है हमेशा छः शेषफल दे। तो चलिए देखो छः शेषफल कब मिलेगा, तो आ तो पहले हमें बच्चों इनको घटा के करना है, तो 270 में से हमें 6 माइनस कर देना है, 426 में भी 6 माइनस करिए, तो यहाँ पर कितना होगा देखिए मैं करूँगा तो यहाँ पर हो जाएगा दो सौ चौंसठ होगा, इससे मैं छः माइनस किया और इससे मैं करूँगा तो चार सौ बीस हो जाएगा, ठीक ना, छः माइनस कर दिया। अब आपको इनका गुणनखंड करना है। देखिए पहले बड़ी से बड़ी संख्या, अब चलिए छोटी से छोटी संख्या पूछे तो क्या करना है, बड़ी से बड़ी संख्या क्या पूछे तो आपसे क्या करना है, नोट कर लेना है। देखिए पहले क्या होता है एलसीएम, एलसीएम मतलब होता है लोवेस्ट, लोवेस्ट, इससे आपको ध्यान करना है छोटी से छोटी संख्या। आपसे पूछे बच्चों छोटी से छोटी संख्या तो हमें निकालना है एलसीएम।
ठीक है ना। छोटी से छोटी संख्या पूछे तो हम क्या निकालेंगे, एलसीएम। लेकिन आपसे बड़ी से बड़ी संख्या जैसे एच सी एफ, इसको अंग्रेजी में बात करिए, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, हाईएस्ट जी लोवेस्ट मतलब कम से कम, और इसका मतलब होता है हाईएस्ट अधिक से अधिक मतलब बड़ी संख्या। तो आपसे बड़ी संख्या पूछे, बड़ी संख्या पूछे तो हम क्या करेंगे, एचसीएफ निकालेंगे। तो बड़ी से बड़ी संख्या पूछा है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यहाँ पर लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है ना। चलिए तो इसको आप नोट कर लेना है और आपको ध्यान रखना है। तो हम क्या निकालेंगे, इनका एल एच सी एफ निकालेंगे, जो कि महत्तम समवर्तक, अलग अलग करना है, फिर देखते हैं कि क्या आएगा। तो हम चलिए इसमें किसमें क्या है, गुणनखंड इनके करते हैं। तो चलिए करिए, दो से लगाइए, दो दूनी चार, और यहाँ पर दो एकम दो जीरो आ गया, ठीक है ना। फिर यहाँ पर किससे जाएगा, दो, दो एकम दो, फिर जीरो आ जाएगा, दो पंचे दस। फिर यहाँ किससे जाएगा, पाँच से, पाँच दूनी दस, पाँच एकम पाँच। फिर थ्री से जाएगा, तीन एकम तीन, सात इक्कीस। फिर किससे जाएगा, सात एकम सात। तो आप इस तरीके से करिए, क्योंकि मुझे महत्तम समवर्तक निकालना मतलब एच सी एफ, इसलिए मैं क्या अलग अलग गुणनखंड कर रहा हूँ। तो आपको ट्रिक ध्यान रखना है। टू वन जा वन, थ्री बार जाएगा, टू बार जाएगा, ठीक है ना। फिर ये टू से सिक्स बार वन, यहाँ पर सिक्स बार जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि कैरी वन हो जाएगा। दो छिंग बारह, दो छिंग बारह। फिर यहाँ पर देखिए टू से थ्री बार, थ्री बार यहाँ भी, फिर यहाँ पर थ्री से वन वन, तो यहाँ कितने थ्री से जाएगा। फिर यहाँ भी इलेवन बार जाएगा, एक आ जाएगा। चलिए अब देखिए आपको क्या करना है, हमें मिलाना है कि जोड़ी किनका बन रहा है। तो देखिए एक टू यहाँ पर है, एक टू वहाँ, इसकी जोड़ी ये बन गई तो मैंने टू बाहर निकाला, इस टू की जोड़ी इस टू से बना, एक टू बाहर निकल गया। अब देखिए थ्री की जोड़ी बन रही केवल थ्री, ठीक है ना। तो चलिए हम थ्री का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो दो दूनी चार, चार तिया बारह, तो हमारा ट्वेल्व जहाँ भी आंसर होगा वो हमारा आ जाएगा, क्योंकि हमने माइनस पहले ही कर लिए तो छः शेषफल देगा। अब हम चेक करेंगे कि ये आ रहा है कि नहीं सही, ठीक है ना। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ट्वेल्व पे आप नोट कर सकते हैं, जल्दी से करिए, इसके बाद फिर मैं इनको डिलीट कर रहा हूँ, ठीक है ना। तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं बच्चों। तो ऐसी रोज़ अच्छी क्लास रहेगी तो आपको जुड़ना है। तो अब इसके बाद देखिए आपको डिवाइड करके देखना है कि क्या वास्तव में छः शेषफल बच रहा है कि नहीं। तो देखिए यहाँ पर 270 है। अब हम भाग लगाएंगे 12 से, तो 12 बारह दूनी चौबीस, ठीक है ना। 12 दूनी चौबीस कितना बचेगा, तीन, तो तीस आ जाएगा। फिर 12 दूनी चौबीस, तो यहाँ पर चौबीस आ गया, कितना बचेंगे, छः शेषफल बाकी में बच रहे हैं। इसमें भी आप लगाओगे तो छः शेषफल बचेंगे।
बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा छत्तीस, जो कि फिर छः बचेगा, छियासठ हो जाएंगे, बारह पंचे साठ मतलब छः शेषफल बच रहे हैं तो दोनों में, ठीक है ना। तो हमारा answer A option is the correct हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है सिक्स नंबर का, जो कि आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है। क्वेश्चन कब आया है, दो हज़ार इक्कीस का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो आपको देखिए ऐसे क्वेश्चन कैसे करना है कि वह कौन सी संख्या है जो चार, आठ और छः से तीनों का गुणज है। तो आपको पहले तीनों का हमें एलसीएम निकाल लेना है, फिर उससे आसानी होगी। तो पहले आप चेक करोगे तो देखो तीनों से भाग लगाना पड़ेगा, किससे जा रहा है। इससे अच्छा है, आसान है कि चार, आठ और कितना छः का आप डिवाइड करोगे, एलसीएम निकालना है तो कितना आ जाएगा, चार से करिए, चार एकम चार, चार दूनी आठ, यहाँ पर सिक्स बचेगा, ठीक है ना। इसके बाद टू से टू वन, यहाँ पर थ्री बार वन, तो यहाँ पर थ्री वन हो जाएगा। तो चार दूनी आठ, आठ थ्री चौबीस, तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर हमारा क्या आ गया एलसीएम। अब देखिए ट्वेंटी फोर का कौन डिवाइड हो रहा, अब ये हम चेक करेंगे, ठीक है कि नहीं। तो चलिए, तो देखिए हम सबसे पहले किस में लगा सकते हैं बताइए, चार से मतलब दो जाना चाहिए, चार से ये भी जा रहा है, और अब हम लगा सकते हैं बी ऑप्शन में देखते हैं, ठीक है ना। बी ऑप्शन लगा के देखते हैं तो यहाँ पर छः सौ चौंसठ लिखा है, चौबीस से भाग, चौबीस से भाग मतलब आपको काटना आना चाहिए बच्चों। चलिए बारह दूनी चौबीस, ठीक है ना। अब देखिए बारह से काट सकते हैं, बारह पंचे साठ, और यहाँ पर कितना बच रहा है छः, चौंसठ, बारह पंचे साठ, मतलब ये नहीं जा रहा है, ठीक है ना। बारह से दोनों जाना चाहिए, तो वही संख्या क्या होगी, हमारा सही आंसर होगा। तो बी ऑप्शन नहीं है। अब हम किस में, सी में देख लेते हैं, सिक्स छः सौ छियानबे, तो इसमें भी हम बारह का लगाएंगे, चौबीस का भाग लगाएंगे, ट्वेंटी फोर, तो बारह दूनी चौबीस, बारह पंचे साठ, तो यहाँ पर पाँच आ गया, कितने बचेंगे फिर नाइन, ठीक ना। तो यहाँ पर कितने हो गए नाइन्टी सिक्स, तो बारह पंचे साठ, बारह छः बहत्तर, बारह सत्ते चौरासी, बारह अट्ठे छियानबे, मतलब साथियों हमारा ये जा रहा, तो पाँच यहाँ पर आठ और नीचे दो आ रहा है, तो इससे भी आप लगा सकते हैं। तो हमारा कितना आ रहा है, दो दूनी चार, दो नम अठारह, तो पूरा पूरा भाग जा रहा है किसमें, सी ऑप्शन में, मतलब हमारा सही है, ठीक है ना। जो इससे जाएगा वही इसका एलसीएम जो कि ट्वेंटी फोर में जाएगा। तो आप इस तरीके से करा कर सकते हैं चेक, और फिर ज़्यादा ऑप्शन हमें करने की ज़रूरत नहीं है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहाँ पर लिखा है पैंतालीस, फोर्टी फाइव, सिक्सटी और सेवेंटी फाइव के महत्तम समवर्तक एचसीएफ और लघुत्तम समवर्तक एलसीएम का योगफल क्या होगा। योग मतलब होता है ऐड, आपको जोड़ के बताना कि इनका क्या होगा। तो चलिए हम करते हैं, पहले हमें क्या एचसीएफ निकालना है। एलसीएफ में आपको बताया था कि आपको अलग अलग इनका गुणनखंड करना है, ठीक है ना। चलिए इनका कर लेते हैं। तो पहले हमें फोर्टी फाइव का करना है, किससे आ जाएगा पाँच, पचनम पैंतालीस, फिर यहाँ पर तीन से जाएगा, तीन तिरका नौ और यहाँ पर तीन एकम तीन। इस तरीके से आप भी करना है। फिर सिक्सटी लिखेंगे, किससे जाएगा, जे पाँच से जाएगा, पाँच एकम पाँच दूनी दस, ठीक ना, जीरो क्योंकि। फिर किससे जाएगा, तीन से, तीन चौके बारह। फिर किससे जाएगा, फिर चार एकम चार डायरेक्ट लगा दो बच्चों यहाँ पर, चार एकम चार। चलिए फिर इसको हम किससे, इसके बाद हम किसका करेंगे, सेवेंटी फाइव का। तो सेवेंटी फाइव का करिए, तो यहाँ पर किससे जाएगा, फाइव से आप लगाइए, पाँच एकम पाँच, फिर टू बचेगा पच्चम पच्चीस, फिर पाँच से जाएगा पाँच तिया पंद्रह, फिर यहाँ पर तीन एकम तीन। अब देखिए अब इनका कर लिए, अब इनको आपको मिलाना है कि कैसे मिलाना है। पहले हम क्या निकाल लेते हैं एचसीएफ, तो पाँच यहाँ पर मिल रहा है, पाँच यहाँ पर मिल रहा है, यहाँ पर भी फाइव मिल रहा है। अब इसके बाद देखिए क्या मिल रहा है, तीन यहाँ पर मिल रहा है, तीन यहाँ पर, तीन यहाँ पर। तो हमें क्या है, तीनों की जोड़ी बन गई, तीनों में इस तरीके से मिलाना है। तो फाइव मल्टीप्लाई थ्री, तो तीन पाँच पंद्रह, मतलब हमारा एच सी एफ पंद्रह आ गया। तो आपको ध्यान रखना है पंद्रह आ गया, ठीक है ना। चलिए अब हम क्या निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे। तो एलसीएम के लिए हमें क्या एक साथ मल्टीप्लाई गुणनखंड करना, सॉरी, ठीक है ना, एक साथ गुणनखंड करना है। चलिए अब इसके बाद देखिए आपको एलसीएम निकालना है। एलसीएम के लिए मैंने बोला था कि आपको एक साथ इनका क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो हम इस तरीके से बना लेंगे, ठीक है ना। यहाँ पर मैं आपको निकालना सिखाता हूँ। चलिए तो यहाँ पर आप 45 लिखिए, फिर 60 लिखिए, फिर यहाँ पर 75। अब चलिए कि करिए, इनका पहले मैं पाँच से लगाऊंगा, पचनम पैंतालीस, यहाँ पर कितने आ जाएंगे, बारह बार जाएगा, यहाँ पर पंद्रह बार, ठीक ना, पच पंद्रह पन पचहत्तर। यहाँ पर देखिए फिर किससे आप लगा सकते हो, तीन से, तीन तिरका नौ, तीन चौके बारह, यहाँ पर तीन पाँचे पंद्रह, तो हमारा ये चला गया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट किससे जाएगा, थ्री से वन, यहाँ पर फोर का फोर रहेगा, फाइव का फाइव। तो चलिए हम और यहाँ पर डायरेक्ट इन्हीं का गुणा होगा, ठीक है ना, चार बार जाएगा एक बार, फिर पांच बार जाएगा एक बार। तो हमारे पास क्या है, आ तो हम यहीं का कर सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा पाँच जाएगा। अब हमको पता है, अब क्या करना है, इन्हीं का गुणा करना है। चलिए पहले क्या आ गया हमारे पास, मल्टीप्लाई फाइव थ्री और थ्री सभी का करना है, थ्री फोर फाइव, यहाँ पर फोर और इसके बाद फाइव।
ठीक है ना। चलिए करिए, तो पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह ती पैंतालीस, पैंतालीस आ गया और यहाँ पर हमारे पास पाँच चौके बीस, तो आपको ट्वेंटी का मल्टीप्लाई करना है। तो पैंतालीस दूनी नब्बे होते हैं, आप सभी को पता है, मतलब नब्बे के बाद नाइनटीन के बाद एक जीरो आ जाएगा नाइन्टी के बाद, ठीक है ना। तो नौ सौ आ गया, तो नौ सौ पंद्रह हमारा जहाँ भी आंसर होगा वही ठीक होगा, क्योंकि हमारा एच सी एफ पंद्रह और यहाँ पर नौ सौ आया, तो हम दोनों को जोड़ देंगे नाइन हंड्रेड फिफ्टीन, तो हमारा आंसर आ जाएगा नौ सौ पंद्रह। तो नौ सौ पंद्रह जो कि आपको सी ऑप्शन दिखता होगा नौ सौ पंद्रह, क्योंकि लास्ट में पाँच है, लास्ट में यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए, तो बच्चों देखिए किस तरीके से आप क्वेश्चन कैसे, जब भी आपको ऐसे क्वेश्चन आए बन जाना चाहिए, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आप रोज देखोगे क्वेश्चन ऐसे ही, आप प्रैक्टिस करोगे वीडियो तो वाकई में आप से बन जाएंगे। तो देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि आपका आंसर नौ सौ पंद्रह आया था, ठीक है ना। इस तरीके से आप निकाल सकते हैं। देखिए क्वेश्चन में टाइम लगेगा, लेकिन आपको सीखने के जो यहाँ पर मिल रहा है वो द्वारा आपको भूल नहीं सकते हो, ठीक है ना। एक बार आप सीख लिए, बस अंतर आपको ध्यान रखना है कि एच सी एफ में हमें अलग अलग गुणनखंड करना है, एच सी एफ में हमें क्या करना है, एक साथ उनका गुणनखंड करना है। तो आप इतना ध्यान रखोगे तो आराम से आपका क्वेश्चन कभी गलत नहीं जाएगा। चलिए, लेकिन देखो आ-, आप ऑप्शन में से करना चाहते हो तो उसमें थोड़ा मिस्टेक होने के चांस ज़्यादा हैं, बाकी आप यहाँ पर करोगे तो हंड्रेड परसेंट सही होंगे ऐसे, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए बच्चों, तो देखिए ये क्वेश्चन करिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। यहाँ पर क्या लिखा है, प्रथम सौ प्राकृतिक संख्याओं में से मैं तीन और पाँच दोनों से भाग हो जाने वाली संख्याओं की संख्या क्या है। तो आपको संख्याओं बताना। देखिए जी कहाँ कब हुआ था क्वेश्चन, दो हज़ार उन्नीस का, ठीक है ना, नवोदय विद्यालय दो हज़ार उन्नीस का क्वेश्चन है। तो आपको बताना है कि कैसे होगा। एक क्वेश्चन आता है बच्चों इन्हीं टाइप में से, देखिए कि आपको बताना एक से सौ तक प्राकृतिक संख्याओं की संख्या एक कितने बार आता है, और आपसे पूछ लेता है दो कितने बार, तो आपसे पता होना चाहिए जो वन रहता है ट्वेंटी वन बार आता है और बाकी सभी संख्याएं बीस बार आती हैं। तो इस तरीके से आपसे पूछा जाता है, ठीक है ना। लेकिन बट आज के इस क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन क्या कह रहा है आपको तीन और पाँच से भाग जाना चाहिए। तो जो बच्चों तीन से जाएगा और पाँच से जाना चाहिए, तो हम इनका गुणनखंड गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन पाँच पंद्रह, ठीक है ना, फिफ्टीन आ गया। अब देखिए हमें सौ तक, सौ से मतलब कम होना चाहिए, प्राकृतिक संख्या आप जानते हैं एक से सौ तक प्राकृतिक संख्या मतलब गिनती की संख्या होते हैं, तो प्रथम सौ तो मतलब हमें वन से हंड्रेड तक जाना है, ठीक है ना, इससे आगे नहीं, क्योंकि वहाँ पर पूछा है सौ तक। तो चलिए, तो हम क्या करेंगे, पंद्रह का टेबल पढ़ेंगे, पंद्रह एकम पंद्रह, दूनी तीस, तिया पैंतालीस, चौके साठ, पन्ना पचहत्तर, छिक्का नब्बे।
पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच तो ज़्यादा हो रहा है, एक सौ पाँच हम नहीं लेंगे। अब बताइए इनको काउंट करके आप बता सकते हैं कितने हो रहा है, one two three four five six, तो हमारे पास सिक्स आ रहे हैं जो कि पंद्रह से तीन और पाँच से विभाज्य होंगे, केवल यही संख्या होंगी जो तीन से आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो हमारा D option is the correct हो जाएगा, ठीक है ना। आप नोट कर सकते हैं अगर ऐसे क्वेश्चन, मतलब जो क्वेश्चन आप सीखोगे तो दोबारा कभी आपके एग्जाम आए तो आपसे बनना चाहिए, क्योंकि देखिए 2019 अब 20 के देखें, मतलब अब 18 के देखेंगे, फिर 17, ऐसे हम नेक्स्ट करते चलेंगे क्वेश्चन, ठीक है ना। जी प्रीवियस वाई क्वेश्चन है, पी वाई क्यू। चलिए बच्चों देखिए अब क्वेश्चन नेक्स्ट क्या पूछा है, निम्न में से कौन सी एक संख्या तीन चार पाँच तथा छः से भाज्य है। भाज्य मतलब होता है आपको एलसीएम ही निकालना है, एलसीएम ही निकालना है। तो चलिए बताइए क्या होगा एलसीएम, इन सब का एक साथ आपको गुणनखंड करना है। आ तो इतना टाइम लग रहा है तो आपको क्या चेक कर लेना है, तीन चार पाँच। तो साथियों देखो अभी अभी पिछले बार अपने किए थे क्वेश्चन, शायद 2019 में देखो फिर क्वेश्चन आया है, तीन चार पाँच आपको करना है, ठीक है ना। मल्टीप्लाई इतना करोगे तो आपका आ जाएगा, क्योंकि तीन और दो इसमें छुपा हुआ है तो हम उसको छोड़ सकते हैं। आ तो पहले मैंने आपको क्या बताया था, ये क्वेश्चन पिछला है, ठीक ना। इसी टाइप का क्वेश्चन हमने क्या है पीछे किए थे। तो क्वेश्चन देखिए क्या है, 2019 में आया है। तो हम सबसे पहले देख सकते हैं पाँच से जो भाग जाएगा वो जीरो आ तो पाँच आएगा, तो जी पहला तो होगा नहीं। अब देखिए चार से भाग जाने के लिए दो अंक की जाना चाहिए, तो देखिए चार एकम चार, यहाँ ये वन बचेगा, जे तो नहीं जाएगा, जे आ तो हो सकता है आ तो बी या तो सी होंगे। अब देखिए छः से भाग जाने के लिए क्या है, जे जा रहा है बी ऑप्शन, बाकी सी नहीं जा रहा है, ठीक ना। छः एकम छः, फिर दो बचेंगे यहाँ पर बीस होगा, तो हमारा बी ऑप्शन सही होगा। तो बच्चों बी ऑप्शन सही होगा जो कि आप कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है ना। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, तो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर क्या है आपके स्क्रीन पर। तो देखिए यहाँ पर टेन नंबर का क्वेश्चन है, संख्याओं चौदह अट्ठाईस का महत्तम समवर्तक एच सी एफ होता है चौदह है, इनका लघुत्तम समवर्तक क्या होगा। तो देखिए आप आ, तो आपको दूसरा ट्रिक क्या ध्यान रखना है कि जो संख्याएं रहती हैं, मतलब आपको पहला संख्या गुणित दूसरा संख्या, ठीक ना, ये दिए तो जो इनका बराबर होता है एल सी एम गुणित एच सी एफ होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, इस तरीके से आप नोट कर सकते हैं। हाँ, तो इस विधि से अगर आपको दिया है दो संख्याएं दिए हैं तो आपको क्या दिया है एच सी एफ दिया, तो एल सी एम आप निकाल सकते हैं, ठीक है ना। और अगर इसको आप गुणनखंड वैसे ही करना है आपको गुणनखंड तरीके से, तो आप ऐसे कर सकते हैं। कैसे करना है चलिए हम कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर फोर्टीन, यहाँ पर ट्वेंटी एट, ठीक है ना। चलिए करिए तो लगाइए, सात दूनी चौदह, यहाँ पर सात चौके अट्ठाईस, फिर किससे जाएगा, दो एकम दो, यहाँ पर दो दूनी चार, तो दो एकम यहाँ पर एक आ जाएगा, तो सात दूनी चौदह, चौदह दूनी अट्ठाईस, तो हमारा twenty eight answer is the correct हो जाएगा, जो कि हमारा ए ऑप्शन सही है। तो बच्चों देखिए कैसे बहुत आसान है क्वेश्चन। अब आपको दोबारा ऐसे क्वेश्चन में गलती नहीं करना है। तो चलिए कमेंट भी आपको बताना है कि सर वाकई में सही है क्वेश्चन। जब आपको एक होमवर्क मिलेगा क्वेश्चन, उसको आपको हल करके बताना है। तो डेली जुड़ना है बच्चों शाम सात बजे। तो देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चार अंकीय छोटी से छोटी संख्या जो दो तीन आठ दस से पूर्णतः विभाजित हो, ठीक है ना। तो वह कौन सी संख्या आपको बताना, मतलब आपको बताना है यहाँ पर इनका एलसीएम निकाल करके बताना है कि कौन सी छोटी से छोटी संख्या, चार अंक की कौन सी संख्या है, मतलब बच्चों छोटी से छोटी संख्या एक हज़ार है। बड़ी संख्या में हम क्या बता सकते हैं, चार नाइन लगा देंगे जो कि बड़ी संख्या, लेकिन हमें बड़ी संख्या नहीं बताना है, छोटी संख्या बताना है। तो क्या आएगा अब बताइए। इसमें देखो सबसे पहले इनका हम एलसीएम निकालेंगे। तो एलसीएम आ तो आप एक साथ करिए, आ तो हमें देख सकते हैं कि टू है यहाँ पर, थ्री है, इसके बाद एट है, इसके बाद टेन है। तो देखिए पहले सबसे ज़्यादा दो कहाँ पर है, तो दो की घात तीन है, तो हम एट लेंगे, इसके बाद ती, तीन लेंगे, यहाँ पर थ्री और यहाँ पर पाँच गुणित टू है, दो पंचे दस है, लेकिन इसका हम क्या लेंगे पाँच। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। तो आठ तिरी चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस होते हैं, तो एक सौ बीस बच्चों इनका एलसीएम आ रहा है। अब एक सौ बीस से आप डिवाइड इसको करोगे एक हज़ार का, ठीक है ना, क्योंकि हमें छोटी छोटी संख्या लेना है, एक हज़ार भागित एक सौ बीस। अब जीरो काट दिए, अब बारह अट्ठे छियानबे, तो मतलब बच्चों हमारा छियानबे आ रहा है। अगर इसी के जीरो लगा दूंगा तो नौ सौ साठ। अब इसमें कितने जोड़ना है मुझे, कितने जोड़ना है, एक सौ बीस जोड़ना है, ताकि हमारा पूरा पूरा भाग चला जाए। तो एक सौ बीस में ऐड करूँगा तो जीरो, यहाँ पर एट और यहाँ पर टेन, तो मेरा जो आंसर आ जाएगा आपका क्या आएगा बच्चों, एक हज़ार अस्सी, जो कि कहाँ पर दिया है, C option is the correct हो जाएगा। तो बताइए क्वेश्चन कैसा लगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं। तो बच्चों देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, चलिए इसको करते हैं। दो संख्याओं का महत्तम समवर्तक थर्टी एट और उनका लघुत्तम समावर्तक यहाँ पर दिया है अंठानवे हज़ार एक सौ चौवन है। यदि एक संख्या एक हज़ार पाँच सौ अंठावन है तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो बच्चों आपको इस तरीके से क्या ध्यान रखना है, देखिए लिख लीजिए जो मैं पहले आपको बताया था। तो मतलब आपको दिया है पहला संख्या, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक संख्या, चलिए अच्छे से इसको राइटिंग सही लिखता हूँ।
तो यहाँ पर देखिए पहली संख्या, ठीक है ना, और जो दूसरी संख्या, ये पहला दूसरा संख्या बराबर क्या होता है, एल सी एम गुणित होता है एच सी एफ। तो आपको इस तरीके से करना है, मतलब आपको क्या करना है, देखिए यदि एक संख्या जे है और यहाँ पर एल सी एम जे है, इनका महत्तम समवर्त एच सी एफ, तो ये आपको लिख लेना है। एल सी एम कितना दिया है, ninety eight one five four, H C M thirty eight J दिया, ठीक है ना। और यहाँ पर आपको एक संख्या के दे दिए हैं यहाँ पर पंद्रह सौ अंठावन, आपको दूसरी संख्या ज्ञात करना है। जब जे ज्ञात करना है तो बच्चों यहाँ पर इनका क्या हो जाएगा, डिवाइड होगा, ठीक है ना इसका। तो आप काट सकते हैं आ तो फिर इसका क्या है, देखिए एक संख्या, इसको आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो जी, तो लेकिन लॉन्ग मेथड होगा बच्चों, आप इतना काटोगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा। तो इसके लिए दूसरा ट्रिक क्या है, आपको इतना तो ध्यान रखना है कभी आपसे आ जाए क्वेश्चन में तो, ठीक है ना। चलिए अब इसका लॉन्ग जो मेथड है यही है, लेकिन शॉर्टकट आपको कौन से तरीके से मैं आपको बताता हूँ। क्वेश्चन क्या है, इसको कैसे करेंगे। क्वेश्चन अच्छा है, इसको नोट कर लेना और आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करना है। देखिए कैसे करोगे, महत्तम समवर्तक मतलब है थर्टी एट, तो आप जानते हैं बच्चों एच सी एफ कितना होता है, थर्टी एट है अगर है तो दूसरी संख्या में जो भाग जाना चाहिए इसका, जैसे पहली संख्या इसका है तो पूरा पूरा भाग इसका जाता है, तो वैसे ही उस किसी ऑप्शन में पूरा भाग जाएगा। अब देखो थर्टी एट है तो उन्नीस दूनी अड़तीस होते हैं, हमें नाइनटीन का पहाड़ा पता है, अगर जो इसका है तो वही किससे जाएगा, पूरा भाग जाएगा उन्नीस से। तो हम उन्नीस से भाग लगा के चेक करेंगे, क्योंकि उन्नीस का एक फैक्टर अड़तीस होता है, उन्नीस दूनी अड़तीस, ठीक है ना। अगर हम दो बार करेंगे तो यहाँ पर जे है, तो दो से भी भाग जाएगा और उन उन्नीस से भी जाएगा, तो दो से तो सभी जा रहे हैं, तो दो से केवल सात नहीं जा रहा, तो ये तो होगा नहीं हमारा, पहले ही हम काट दिए, दो से जाएगा और उन्नीस से, तो देखते हैं उन्नीस से कौन जाएगा। अब मैं पहला नहीं होगा, बी ऑप्शन चेक करके देखता हूँ, टू थ्री नाइन फोर, ठीक है ना, उन्नीस से आप लगा सकते हैं, उन्नीस एकम उन्नीस एक होगा, यहाँ पर कितने बचेंगे बच्चों, फोर, ठीक है ना। तो उन्नीस एकम उन्नीस, फिर क्या उन्नीस दूनी अड़तीस, फिर कितने बच जाएंगे यहाँ पर, उन्नीस दूनी अड़तीस, तो यहाँ पर बच जाएंगे इलेवन, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर देखिए उनचास हैं तो यहाँ पर ग्यारह बच जाएंगे, तो उन्नीस छिक्का एक सौ चौदह होते हैं, आप सभी को पता है, उन्नीस छिक्का एक सौ चौदह, तो हमारा पूरा पूरा भाग चला गया, तो हम अनुमान मतलब हंड्रेड परसेंट सही होगा हमारा बी ऑप्शन सही। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं और आप चेक कर सकते हैं कि क्या सी ऑप्शन में जा रहा है, सी ऑप्शन में अब किसी में नहीं जाएगा क्योंकि हमारा बी ऑप्शन सही होगा। देख सकते हैं उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूनी अड़तीस, तो फिर हमारे पास कितने ग्यारह बचेंगे, तो एक सौ तेरह हो जाएंगे, दो बार गया। अब इसके बाद देखिए उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस पाँचे पंचानबे, ठीक है ना, उन्नीस पाँचे पंचानबे हो रहा है बच्चों। अब नाइन्टी फाइव आप माइनस करोगे तो यहाँ पर हो गया एट, यहाँ पर कितना हो गया वन, तो अठारह आ रहे हैं यहाँ पर टू, ठीक है ना। क्या उन्नीस के पहाड़ में जाता है एक सौ बयासी, तो भाग नहीं जाता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आपका बी ऑप्शन सही होगा। तो आप क्या है, जब भी आपसे महत्तम समर्थक पूछे तो दोनों संख्या में भाग जाएगा, या तो उनका फैक्टर जाएगा, जैसे उन्नीस दूनी अड़तीस तो दो का भी भाग जाएगा और क्या है उन्नीस का भी जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, एक सौ अट्ठाईस, दो सौ अट्ठासी और एक सौ साठ का मासा एच सी एफ क्या होगा। तो मासा मैंने बताया कि आपको अलग-अलग इनका गुणनखंड करना है, तो आप वैसे कर सकते हैं, लेकिन मासा के लिए आपको देखिए क्या ध्यान रखना है। मान लो आपको कोई भी संख्या पूछे तो उनका फैक्टर भी जाता है, तो आपसे चौबीस, मान लो अगर देखिए चौबीस से अगर ये भाग जा रहा है तो इसका फैक्टर क्या है बच्चों बारह, बारह दूनी चौबीस होते हैं, और इसके भी क्या है तीन से, मतलब वो संख्याएँ तीन से भी जाएगी भाग। अगर चौबीस से जाएगा, ठीक है ना, तो वो तीन से भी जाएगा, तीन से भी ये भी जाएगा, तीन से जाना चाहिए क्योंकि जी मासा का है महत्व। अगर कोई अड़तालीस से जा रहा है तो जितने भी, जैसे बारह चौके अड़तालीस, तो बारह से भी जाएगा पूरा पूरा भाग तीनों संख्याएं। तो देखते हैं इनमें से कौन सा होगा। देखिए क्योंकि ये बड़ा है, आप तीनों का अगर गुणनखंड करोगे तो टाइम आपसे ज़्यादा लगेंगे वो छोटे के लिए। तो ऑप्शन से आप कैसे करोगे, मासा के लिए मैंने ट्रिक बताया। चलो देखिए पहले आपको दिख रहा है तीनों ऑप्शन से एक सौ साठ, तो एक सौ साठ आपने देखा तो आपने देखे ध्यान आया चौबीस से क्या ये जाएगा, सोलह दिख रहा है क्योंकि सोलह एकम सोलह, ये पूरा पूरा भाग जा रहा है, ठीक ना। अब इसके बाद क्या करोगे आप, इसके बाद देखिए आप चलिए इसके फैक्टर हम देख सकते हैं। सोलह के फैक्टर हमने देखे कि चार है और एक तो चार, चार चौके सोलह, आठ दूनी सोलह, आठ भी है। तो क्या हम तीन चेक कर सकते हैं, चार से जा रहा है, चार छिंग चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, ये भी जा रहा है, चार सत्ते अट्ठाईस, चार दूनी चार तीन बारह, चार दूनी आठ, ये भी जा रहा है। अब आठ से देखिए, ठीक है ना, यहाँ आठ तेरी चौबीस, यहाँ पर कितने हो जाएंगे बच्चों फिर चार, ठीक है ना, आठ आठ छिंग अड़तालीस जा रहा है, और यहाँ पर देखिए आठ एकम आठ छिंग अड़तालीस, तो मतलब दोनों जा रहे हैं, तो हमारा सोलह ऑप्शन सही होगा, ठीक है ना। तो यही हमारा सोलह, क्योंकि बत्तीस से एक सौ साठ नहीं जा रहा है। देखिए बत्तीस से भाग लगाना, बत्तीस से भाग लगाना मतलब काटना होता है, तो आपसे काटते बनता होगा अच्छे से। तो मैं अपने बच्चों को बहुत बेहतरीन तरीके से काटना सिखाता हूँ। सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, ठीक है ना, सोलह एकम सोलह दूनी बत्तीस हो गया। फिर यहाँ पर दो पंचे दस, तो पाँच बार, तो मतलब हाँ ये भी जा रहा है, बत्तीस भी जा रहा है। देखिए अब क्या दो सौ अट्ठासी एक सौ अट्ठाईस जा रहा है, हम चेक करेंगे बत्तीस से, हो सकता है हमारा बत्तीस भी आंसर हो सकता है। एक सौ अट्ठाईस भागित बत्तीस, ठीक है ना। तो चलिए करिए, तो यहाँ पर देखिए सोलह अट्ठे एक सौ अट्ठाईस, सोलह दूनी बत्तीस, तो दो चौके आठ, मतलब बत्तीस भी जा रहा है, ठीक ना। तो देखिए इसमें भी जा रहा है। अब तीसरा नंबर में हम भाग लगा के देखेंगे तो हमारा बत्तीस ऑप्शन हो सकता है। बत्तीस, अगर दो सौ अट्ठासी में बत्तीस भी चला जाएगा तो हमारा बत्तीस ही सही होगा। तो देखिए करिए, सोलह एकम सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो ये तो होगा नहीं, सोलह से आप काट सकते हैं, सोलह दूनी बत्तीस तो जी जा रहा है, सोलह एकम सोलह कितनी बार जाएगा बच्चों, एक बार, तो यहाँ पर कितने आएगा फिर अट्ठासी, तो एक सौ यहाँ पर बारह आ जाएंगे, तो एक सौ अट्ठाईस आ रहा है जो कि अभी हम देखे ही जा रहा है। तो हमारा ऑप्शन बच्चों सोलह नहीं होगा, क्या होगा, बत्तीस होगा, क्योंकि तीनों में हम देख लिए भाग लगा करके तो बत्तीस होगा, ठीक है ना। सोलह से जो बड़ा है क्योंकि वही होगा हमारा एच सी एफ, मतलब हाईएस्ट सोलह तो होता, यहाँ पर बत्तीस लिखा तो हमारा थर्टी टू होगा, अब ठीक है ना। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। तो देखिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा फोर्टीन नंबर का। भले हम अभी चौदह नंबर क्वेश्चन कर रहे हैं, लेकिन आपको इतना कंटेंट मतलब समझ में आ गया होगा कि कोई भी क्वेश्चन एलसीएम एचसीएफ से आपसे बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। नवोदय विद्यालय के लिए मोस्ट ये टॉपिक रहते हैं। तो बच्चों हम रोज ऐसे टॉपिक लाएंगे। तो आज मतलब वीडियो में तो जितने क्वेश्चन हो पा रहे हैं इसके नेक्स्ट क्वेश्चन हम अगले वीडियो पर करेंगे नेक्स्ट डे। तो दो हज़ार सोलह का जो क्वेश्चन आया हुआ है, देखिए अब कैसे क्वेश्चन इसको करते हैं। क्वेश्चन बहुत बढ़िया है, आपको अच्छे से करना है, ठीक है ना। चलिए देखिए क्या लिखा, यदि दो से अभाज्य संख्याओं का गुणनफल एक सौ सत्रह है तो उनका लासा एलसीएम क्या होगा। तो मतलब आपसे बनना चाहिए, क्या बनना चाहिए, से अभाज्य को प्राइम नंबर, से अभाज्य संख्या बनना चाहिए। तो ये नंबर सिस्टम से आपको पता होना चाहिए भाज्य संख्या कौन सी है, तो से अभाज्य संख्या आपको लिख लेना है कौन से होते हैं से अभाज्य को प्राइम नंबर। मतलब बच्चों जिनका क्या है एक एलसीएम होता हो, जिनका एलसीएम एक होता हमेशा। मान लो को प्राइम नंबर कौन है, टू एच सी एफ, मतलब टू और दो, मतलब दो और तीन, जिनका क्या है एच सी एफ बच्चों, एच सी एफ हमेशा एक हो तो उन्हें को प्राइम नंबर कहते हैं, ठीक, और उनके फैक्टर ज़्यादा ना हो। और मैं क्या ले सकता हूँ, पाँच और सात, ये क्या है को प्राइम नंबर है, सही अभाज्य संख्या, तो जिनका एक रहता है एलसीएम और जो क्या है अभाज्य संख्या रहते हैं। और बताइए मान लो मैं ले लेता हूँ ग्यारह और यहाँ पर तेरह, ठीक है ना, जे ऐसी संख्या रहते हैं। यहाँ पर एक सौ सत्रह, एक सौ सत्रह देखिए किसी के पहाड़े में नहीं आता, तो आप लिख सकते हैं वैसी संख्या जिनका, जिनका वे संख्याएं जिनका H C F, H C F one हो, क्या हो, वन हो, ठीक है ना। तो वैसी संख्याएं हम सह अभाज्य संख्या कहते हैं, को प्राइम नंबर। तो आपको सवाल में अब क्या करना है, देखिए चलिए इनका एलसीएम पूछा है। एचसीएफ बच्चों क्या होता है, एक, मतलब कोई भी संख्या होगी उनका क्या होगा, मान लो बच्चों यहाँ पर एलसीएम लासा पूछा है तो 117 से तो भाग जाएगा, लासा अपन जानते हैं, है कि नहीं, क्योंकि इसका भाग जाना चाहिए। तो मान लो कोई एक संख्या होगी और 117 होगा, अब इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो 117 हमारा डी ऑप्शन सही होगा, ठीक है ना, एलसीएम के लिए। तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि सह आभास संख्या, भाज संख्याएं क्या होते हैं। सह आभास संख्या को प्राइम नंबर होते हैं जिनका एचसीएफ एक होता है। चलिए इसको नोट कर लेना है, हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसके बाद सेकंड लास्ट होगा, जो नेक्स्ट होगा आपको होमवर्क मिलेगा। जब नेक्स्ट डे अपन करेंगे तो आपको होमवर्क बताना है, कमेंट में बताना है कि क्या आंसर आएगा। तो बच्चों ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए वह बड़ी से बड़ी संख्या प्राप्त कीजिए जिससे यदि 1277 और यहाँ पर 1368 को भाग किया जाए तो प्रत्येक स्थिति में तीन शेषफल बचे। तो ऐसे ही सेम क्वेश्चन हम पिछले क्वेश्चन किए थे जो कि 2015 में आया हुए क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं। तो प्रीवियस क्वेश्चन अभी हम 2015 में पहुंचे, इसके बाद हम क्या है 2003 तक के पूरे क्वेश्चन जितने प्रीवियस क्वेश्चन हम पूरे करेंगे बच्चों, आप जुड़े रहना है, एकदम मस्त तरीके से आपको समझ में आएगा। तो देखिए कैसे करना है, जब बड़ी से बड़ी संख्या मैंने आपको बताया एचसीएफ आपको ज्ञात करना है। जब एचसीएफ आपके सामने आए तो हमें अलग अलग गुणनखंड करना, ये आपको ध्यान होना चाहिए, ठीक है ना। चलिए तो ऑप्शन से आप करोगे, लेकिन यहाँ पर क्या टाइम लग सकता है और यहाँ पर क्या पूछा देखिए तीन शेषफल बचे तो हमें तीन माइनस करके आपको गुणनखंड करना है। तो तीन शेषफल बचे मतलब हमें तीन माइनस करेंगे तो आपका आंसर सही होगा। देखिए कैसे करना है, इससे थ्री माइनस करूंगा तो बारह यहाँ पर कितने बच जाएंगे चौंतीस, बारह चौहत्तर बचेगा। इससे थ्री थ्री माइनस करूंगा तो तीन तेरह पैंसठ बच जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब इनका अलग अलग हमें क्या करना है, गुणनखंड करना है। तो सबसे पहले मैं किसका करूंगा, यहाँ पर बारह चौंतीस का करूंगा, तो बारह, ठीक है ना, यहाँ पर मैं लिखा बारह और यहाँ पर चौहत्तर। चलिए किससे लगाओगे आप भाग, तो आप किससे दो से लगा सकते हैं, दो छिंग बारह, इसके बाद क्या आ जाएगा दो तिया छः, एक दो सत्ते चौदह। ये सात से जा रहा है बच्चों, देखिए सतनाम तिरसठ सात एकम सात। अब जी किससे जा सकता है, तेरह से, तेरह सत्ते इक्यानवे और यहाँ पर सात एकम सात। तो आपका इस तरीके से गुणनखंड आपने किए। फिर किसका करेंगे, तेरह पैंसठ का, आप सभी से पता होगा जी जा रहा है तेरह से, तेरह एकम तेरह, यहाँ पर जीरो आएगा। अब देखिए बच्चों भाग लगाने में बहुत से बच्चे मिस्टेक करते हैं कि तेरह एकम तेरह जीरो कैसे आएगा, क्योंकि जब यहाँ पर दो संख्या लेते हैं तो हम जीरो लगाएंगे, तेरह पन्ना पैंसठ, तो इस तरीके से जी आ गया। फिर किससे जाएगा जी, पंद्रह से जाएगा, सॉरी हम सात से लगा सकते हैं, ठीक है ना। सात एकम सात, फिर तीन बचेगा, सात पना पैंतीस, तो यहाँ पर पाँच तिया पंद्रह और यहाँ पर तीन एकम तीन। तो इस तरीके से आपने किए। अब हमें मिलाना है कौन कौन की जोड़ी बन रही है, तो तेरह एक तेरह यहाँ पर ये जोड़ी बन गया, सात यहाँ पर एक सात ये बन गया। क्या आपको और दिख रहा है? टू है पर यहाँ पर टू नहीं है, पाँच है यहाँ पर पाँच नहीं है, सात है यहाँ पर एक और सात नहीं है, तीन की जोड़ी नहीं है। तो यहाँ पर सेवन मल्टीप्लाई थर्टीन, तो तेरह सत्ते इक्यानवे, जो कि आपका राइट आंसर होगा, C option is the correct. तो बताइए कैसा लगा आपको, बड़ी से बड़ी संख्या आप निकाले हैं और आपका आंसर 91 आया है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपको होमवर्क पर मिलेगा, ठीक है ना। तो बच्चों इसका उतार लेना, आपको कॉपी कर लेना है ताकि आपसे ऐसे क्वेश्चन नेक्स्ट बन जाएं। तो बच्चों ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में रहेगा, ठीक है ना। होमवर्क में आपको करके बताना है कि क्या होगा, 114 तथा 95 का लासा क्या होगा, जो कि 2015 में आया हुआ प्रीवियस क्वेश्चन है। तो फिर नेक्स्ट जो वीडियो होगा तो हम यहाँ पर करेंगे 16 से, ठीक है ना। चलिए जय हिंद जय भारत। लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको नवोदय विद्यालय के एग्जाम में बिल्कुल अपने को अच्छे से करना है। चलिए जय हिंद जय भारत।